जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं Exam Made Easy और इस वीडियो में बात करने वाला हूं आपसे, ये पूरी सीरीज चलेगी जिसमें मैं आपको ऑप्शनल पेपर दिखाऊंगा जो कि 2020 में हो रहे हैं। तो पहला पेपर हो चुका है, जिसमें सबसे पहला पेपर मैंने लिया है political science and international relation. ठीक है, राजनीतिक विज्ञान का जो बोल देते हो आप वो पेपर है, ये फर्स्ट पेपर है। इसका थोड़ा सा रूल बता दूं मैं आपको, ये सभी में काम आएगा कि जो पहला प्रश्न खंड का और खंड खा, दो खंडों में ये पेपर पूरा विभाजित रहता है। ठीक है, खंड का और ये खा। तो खंड का और खा में क्या है कि जो पहला प्रश्न है, जैसे इसका ये पहला प्रश्न, पहले प्रश्न में क्या है, कितने पॉइंट हैं, A B C D E, तो ये अनिवार्य है, ये आपको करना ही करना होता है। दूसरा आपका खंड खा का एक ये वाला पहला प्रश्न, खंड खा का पहला प्रश्न यानी पांचवा, पांचवे का कौन सा खंड है, A B C D E, ये आपको करना ही है, यानी कि दो प्रश्न तो आपको ये करने हैं। ठीक है, दो प्रश्न ये हो गए। अब खंड का में से एक प्रश्न और करना है, यानी कि दो प्रश्न, यानी कि एक प्रश्न और करना है इसमें से, चाहे तो आप ये दूसरा कर सकते हो, तीसरा कर सकते हो, या फिर फोर्थ नंबर वाला है ये कर सकते हो, यानी कि एक अनिवार्य है, एक करना ही करना है। ठीक है, और इसी प्रकार से आपको खंड बी में से ये तो करना ही है, इसके अलावा आपको एक प्रश्न और करना है। ठीक है, कितने हो जाएंगे, लग चार हो जाएंगे, क्योंकि दो इसमें से करने हैं, दो इसमें से करने हैं। अब एक जो प्रश्न बचेगा उसे आप चाहे तो खंड का में से कर दीजिए या फिर खंड खा में से कर दीजिए एक प्रश्न। ठीक है, जिससे क्या होगा, टोटल मिला के आपको आठ प्रश्नों में से पांच प्रश्न करना होता है। ठीक है, समझ गए होंगे। तो अब मैं आपको ये पूरे पूरी सभी प्रश्न पत्रों में काम आएगी और आप डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा आपका ऑप्शनल क्या है, उस ऑप्शनल का मैं लेकर के आऊँ, कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। ठीक है, आप और जो लोग लेने की सोच रहे हैं वो पूरा पेपर देख लीजिए क्या है। पहला प्रश्न है, डेढ़ सौ शब्दों में आपको टिप्पणी करनी है। टिप्पणी क्या होती है इससे रिलेटेड मैंने वीडियो बनाया था, एंड में स्क्रीन पर आ जाएगा, देख लीजिएगा। दस दस पाँच पाँच नंबर का है ये, सॉरी दस दस नंबर का है, पाँच प्रश्न है, टोटल पचास नंबर का है। राज्य का उत्तर उपनिवेशवादी सिद्धांत, ये आपको बताना है डेढ़ सौ शब्दों में। अवसर की समानता, एक क्रांतिकारी विचार के रूप में उदारवाद, संविधानवाद पर अंबेडकर के विचार, मैकियावेली का धर्मनिरपेक्ष। ठीक है, इन पर आपको अपनी टिप्पणी करनी है। दूसरा प्रश्न है, दूसरे का पहला है, न्याय के यूनानी परिप्रेक्ष्य के साथ न्याय की रावलियन अवधारणा का तुलनात्मक आकलन कीजिए। बी प्रश्न है, प्रतिनिधि लोकतंत्र एक अभिप्राय है कि एक निकाय के रूप में लोगों की सरकारी नीति की सामान्य दिशा को नियंत्रित करने में सक्षम होना चाहिए। जे एस मिल, टिप्पणी कीजिए, इस पर टिप्पणी करनी है। दूसरा प्रश्न है, दूसरे का सी है, राजनीतिक सिद्धांत में संपत्ति के अधिकार के महत्व का आकलन करें। ठीक है, तीसरा का ए प्रश्न है, ये प्रश्न पूरे कब माने जाएंगे, जब इसके सारे खंड कर दोगे तो ये समझा जाएगा कि आपने ये पूरा प्रश्न किया है। ठीक है, गांधीवाद के वैचारिक घटकों का विश्लेषण कीजिए। बी है आपका शक्ति की प्रकृति और अर्थ की जांच करें। सी है आपका तीसरे का सी, प्राचीन भारतीय राजनीति चिंतन के स्रोतों की व्याख्या कीजिए। फोर्थ प्रश्न है आपका, फोर्थ का ए, प्राचीन से समकालीन काल तक पाश्चात्य राजनीति राजनीतिक चिंतन के क्रमांगत उन्नति का अनुरेखण करिए। दूसरा है आपका, यानी कि चौथे का बी है, राजनीतिक सिद्धांत के लिए एक निर्देशात्मक दृष्टिकोण के महत्व पर चर्चा करें। चौथे का सी है, कार्ल मार्क्स की वर्ग की अवधारणा का वर्णन करें। ठीक है, बी और बी खंड में से पांचवे का यही है, वही सीधे जो खंड पहले में था कि डेढ़ शब्दों में इन पर टिप्पणी करनी है आपको सभी सभी पर। जैसे पहला है आपका भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में समाजवादियों की भूमिका, सामाजिक समानता सॉरी असमानता पर भारतीय संविधान निर्माताओं की चिंता। नेक्स्ट है आपका भारत में संवैधानिक उपचारों के अधिकार। ठीक है, नेक्स्ट है आपका भारत में न्यायिक अतिक्रमण। नेक्स्ट है आपका अंतर्राज्य विवादों को निपटाने के लिए तंत्र। तो आप प्रश्नों को देखिएगा, प्रश्न पत्र देखना जरूरी होता है यदि आप चूज करना चाहते हैं तो। कितना समझ में आ रहा है आपको। छठवें का पहला है, विगत दो दशकों में भारतीय चुनाव आयोग और नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की भूमिका और कार्य का परीक्षण करें। नेक्स्ट है आपका छठवें का बी, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में उग्रवादी और क्रांतिकारी आंदोलन की भूमिका का अनुरेखण करें। ठीक है, नेक्स्ट है आपका भारतीय संविधान के तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संविधान संशोधन ने किस हद तक महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा दिया है। नेक्स्ट है आपका सातवें का ए, क्या भारत में संघवाद अपने कार्य प्रणाली में एकात्मक राज्य के रूप में प्रतीत होता है। नेक्स्ट है आपका, क्या समकालीन भारतीय राजनीति में सरकार का झुकाव कार्यकारी की तरफ बढ़ा है, अपने तर्क दें। ये प्रश्न पत्र मैं डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में भी दे दूंगा और टेलीग्राम पर डाल दूंगा, आप जाकर के वहां पर ज्वाइन कर लीजिएगा या फिर देख लीजिएगा। ठीक है, नेक्स्ट है आपका, भारतीय अर्थव्यवस्था का उदारीकरण पर्याप्त आर्थिक सुधारों के साथ नहीं हुआ है, टिप्पणी करें। नेक्स्ट है आपका आठवें का पहला, पर्याप्त अंतर्दलीय लोकतंत्र के भारतीय लोकतंत्र के काम काज को किस हद तक प्रभावित किया है। नेक्स्ट है आपका, समकालीन राजनीति समकालीन समय में भारतीय चुनावी राजनीति में धर्म की भूमिका की जांच कीजिए। करंट अफेयर्स से जुड़े हुए आ जाते हैं।
नेक्स्ट है एंड लास्ट, भारत में नागरिक स्वतंत्रता आंदोलन की प्रकृति का परीक्षण करें। तो ये है दोस्तों प्रश्न। इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और जो भी आपका ऑप्शनल हो और ऑप्शनल आप देखना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर करिए कि आप ऑप्शनल किसका पेपर मैं आपको दिखाऊं। इसका सेकंड पेपर आपको जल्द ही तीन चार पाँच दिन तक ये पूरी सीरीज चलेगी जिसमें आपको सारे के सारे ऑप्शनल पेपर हो सकते हैं, चाहे इंग्लिश मीडियम हो हिंदी मीडियम हो, आप देख लीजिएगा यहाँ से, ठीक है। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करते जाइए। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।